नमस्कार दोस्तों, Mai Rekha Swagat krti hu sk simple food में। तो मेरे चैनल से जुड़े रहने के लिए मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि कोई भी रेसिपी सबसे पहले आपके पास पहुंचे। जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दिया उनका बहुत बहुत धन्यवाद। जो नए हैं वो प्लीज़ दोस्तों ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि मेरा कोई भी रेसिपी आपके पास पहुंचे। तो बेल आइकन ज़रूर दबाएं तभी पहुंचेगा रेसिपी। तो आज मैं लाई हूं चने का साग। तो देखें, चने के साग को पहले हम धो लेंगे क्योंकि ये मार्केट से लाई हूँ, खेत का होता तो कोई बात नहीं था। और धो के इसको तोड़ लेंगे। जो मुलायम डंडियाँ होंगी उन्हीं को तोड़ेंगे। मैं दिखा देती हूँ एक तोड़ के, तो चलिए दिखाती हूँ। तो ये जो है डंडियाँ बड़े-बड़ी होती है मार्केट में, और गांव में तो बिल्कुल छोटी-छोटी तोड़ी जाती है। तो ये पत्ते तोड़ लेंगे और जहाँ मुलायम होगा बस हम वही तोड़ेंगे। तोड़ के इसको काट लेंगे, लेकिन पहले धोएंगे ज़रूर क्योंकि मार्केट से आया है, खेत से नहीं। खेत का होता तो अलग बात होती। तो इसको काट लेते हैं बिल्कुल बारीक, धो धो के रखा है मैंने ये। तो दिखाती हूँ मैं काटने के बाद आपको। तो ये मैंने काट लिया है, ये देखिए। और आज मैं रसोई में नहीं बना रही हूँ, आज मैं अपने रूम में बना रही हूँ, तो माइंड मत करिएगा किसी चीज़ का। तो ये मैंने काट लिया और इसको मैं कुकर में डालूँगी और मैं पीसूँगी नहीं इसको मिक्सी में। वैसे पीसा जाता है सिलबट्टे पे या मिक्सी में ताकि मुलायम हो जाए। मैं इसे इस मथनी को जो दिखाया था, रही या मथनी, उससे घाटूंगी। तो इसमें डालती हूँ मैं चने का साग कुकर में और पानी डालूंगी लगभग एक गिलास। ये मेरा आधा किलो था चने का साग। तो पानी चाहिए, सरसों तेल, नमक, चने का सत्तू चाहिए या मक्की का आटा। मैं चने का सत्तू डालती हूँ। और चाहिए मुझे बारीक कटा हुआ लहसुन, बारीक कटी हुई मिर्ची, अदरक और साबुत मिर्ची रखी है, लहसुन रखी है और अदरक, ये मैं डालूँगी। तो ये डालूँगी मैं जब ये पकाऊंगी तब, और जो काट के रखे हैं वो डालूँगी मैं पकने के बाद। तो चलिए शुरू करते हैं। तो ये मैंने गैस पे रख दिया है कुकर और डालती हूँ एक गिलास से डेढ़ गिलास पानी, क्योंकि चने के साग को पकने में थोड़ा टाइम लगता है। और इस टाइम मैं डालूँगी नमक, लेकिन नमक कम डालूँगी और मिर्चा डाल देती हूँ तोड़ के। अगर तीखा खाते हैं तो आप कम से कम मिर्चा डालिए। तो इसमें कोई ख़ास मसाले नहीं जाते, ये हरी मिर्च, लहसुन, अदरक ही जाता है, जो कि सर्दियों में खाना बहुत ही अच्छा होता है। मैं इसके गुण नहीं बता पा रही हूँ, आप सभी समझदार हैं। ये मैंने लहसुन डाल दिया साबुत ही, क्योंकि जब हम पीसेंगे या घाटेंगे तो ये अपने आप पिस जाएगा। और अदरक डाल देते हैं कटा हुआ, काट के डालेंगे क्योंकि ये पिसने में या घाटने में थोड़ा टाइम लगेगा। तो अब इसका ढक्कन बंद करती हूँ। नमक डालूंगी इसी टाइम दोस्तों, जैसे मैंने बताया था कम ही डालूंगी, बाद में अगर मुझे ज़रूरत पड़ा तो मैं और डालूंगी, क्योंकि ये जितना दिख रहा है उतना रहेगा नहीं, बिल्कुल ही कम हो जाएगा।
तो चलिए इसका ढक्कन लगा देते हैं और तेज़ आंच पर एक सीटी और कम आंच पे चार से पाँच सीटी लगवाती हूँ। तो इसे लग जाने देते हैं। उसके बाद मैं आपको दिखाती हूँ। जैसे मैं बता रही थी कि दोस्तों आप इसको हो जाने के बाद मिक्सी में पीस लीजिए या सिलबट्टे पे पीस लीजिए तो ये और अच्छा लगेगा, मुलायम हो जाएगा, बिल्कुल चिकना हो जाएगा। लेकिन मैंने बिल्कुल बारीक काटा है और कम आंच पे ही मैं पाँच से छः सीटी लगवा लेती हूँ। तो ये हमारा हो चुका है, मैं ठंडा होने दे रही हूँ। तो ये देखिए पानी सूख गया है, बाल बिल्कुल पानी सुखा लेंगे और फिर इसको मैं मथनी से अच्छी तरह मथ दूँगी या घाट दूँगी, जो भी आप कहना चाहें। आप पीस सकते हैं, बार बार मैं यही कह रही हूँ कि आप चाहें तो इसे मिक्सी में या सिलबट्टे पे पीस सकते हैं। तो चलिए इसे अच्छी तरह मैं मिक्स कर लेती हूँ इस रही से। हमारे यहाँ रही बोलते हैं इसे, आप मथनी बोलिए या जो भी बोलिए, तो हम इसे रही बोलते हैं। तो ये घाट लिया और ये देखिए पानी बिल्कुल सूख गया है। और अब मैं इसमें जो चने का सत्तू है वो डालूँगी और ये अंदाजे से डालेंगे। अगर चने का सत्तू नहीं है तो आप मक्की का आटा डालिए, लेकिन मैं साग में ये पालक सरसों के साग में भी मैं चने का सत्तू ही डालती हूँ। तो मैंने दो से तीन चम्मच डाल दिया है, नॉर्मल जो चम्मच है उसी से, और इसको फिर से मिला लेंगे और ये बिल्कुल सूखा बनेगा और थोड़ा टाइम लगेगा दोस्तों। मैं गैस बंद कर दूँगी इसको कुछ देर मिलाने के बाद, ताकि पानी जो बचा हुआ वो सूख जाए, और फिर मैं इसे अच्छी तरह मथनी से घाट दूँगी। तो ये मेरा घाट चुका है और एक बॉल लूँगी और उसमें डालूँगी मैं साग को। तो ये मैंने डाल दिया है और अब इसमें जो कच्चे सामान रखे हैं वो डालूँगी। और सर्दियों में अदरक लहसुन कच्चा खाना बहुत फ़ायदेमंद होता है और स्वाद भी आता है। तो ये अदरक डाला है और डालेंगे हम थोड़ा सा लहसुन और डालेंगे हरी मिर्च। और सबसे मेन है इसका जान, सरसों का कच्चा तेल। अगर ये नहीं डाला तो बेकार लगेगा ये। तो ये मैं डालूँगी दो से ढाई चम्मच और इसको मिक्स करेंगे। बहुत ज़रूरी है, इसमें पका के तेल नहीं डालते हैं, कच्चा डालते हैं। मैं एक और तरीके से लाऊंगी चने का साग। इससे पहले भी मैंने एक चने का साग डाल रखा है, उसको Jhanga कहते हैं। तो ये मैंने सर्व किया है बाजरे की रोटी के साथ। मेरे गांव में इसे मक्की की रोटी, मड़ुआ की रोटी या बाजरे की रोटी के साथ खाया जाता है और चावल के साथ भी खाया जाता है। तो आप भी बनाइए, आपका भी कोई तरीका हो तो मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट करके। ये मेरे गांव का तरीका है, बिल्कुल सिंपल, कोई ख़ास मसाला नहीं। तो बनाइएगा ज़रूर और खाने के बाद मुझे ज़रूर बताइए कैसा लगा।
तो एक और तरीका है, मैं वो भी बताऊंगी, जिसमें इसको मसाले के साथ बनाया जाता है। और इससे पहले मैंने आलू और चने का साग डाला है, वो भी मैं उसका लिंक डाल दूँगी, तो आप ज़रूर उसे भी ट्राई करिए। इससे भी अच्छा लगता है वो जो मसाले वाली बनती है आलू के साथ। तो दोस्तों, सबका अपना अपना तरीका होता है, तो आप भी अपना तरीका ज़रूर मुझे बताइए कमेंट करके। तो मिलते हैं नए रेसिपी नए वीडियो के साथ। नमस्कार, धन्यवाद।